इनकी नीन तो अभी खुल नहीं रही है लेकिन मैं तो यहां रुक नहीं सकती बहुत देड़ तक फिर मैं आगई यहां पे अपने किचिन में और मैं फ्रिज में से सारे वेस्टेबल्स, मिल्क सब कुछ बाहर रख देती हूँ निकाल करके और मिल्क को फ्रिज में से निकाल करके बाहर रखने के टाइम पे अच्छे से मलाई उपर जम जाती है तो अगर आप गी के लिए मलाई निकालते हैं तो इसी टाइम पे निकाल यह बहुत लेट हो जाता है तो खराब हो जाता है इसलिए मैं फ्रीजर में ही रखती हूँ अभी मैं यहाँ पे अपना पानी ले रही हूँ पीने के लिए और जब भी मैं थोड़ा सा लेट हो जाती हूँ न तो मैं काम के साथ साथ ही पानी पी लेती हूँ पानी पीती रहती क्योंकि बरसात के टाइम पर कीड़े लग जाते हैं और खराब चल्दी हो जाता है तो मैंने सुचा थोड़ी देरी के लिए दूप में रख देती हूं और मैंने जो ही दूप में रखा तुरन पता निकभ अचानक से बारिश आ गई जब मुझे साउंड आया और मैं पाहर ग अहर वो बहुत दिनों से बांग रहा था है तो यहां पर मैं टूंड़ाफ का पास्ता ले रही हूं और में पास्ता को पहले कड़ाइ में डाल के ऊसके बाद मैंने इसे बाद этом करते हैं जब उस जादे ना डालें जैसे पास्ता डाल कि अगर पानी डाल रहा है तो आपको पता चल जाएगा पास्ता से थोड़ा सा ऊपर एक इंच उपर तक का पानी हो ताकि जल्दी से बॉइल हो जाएगा अगर पानी बहुत सारा डाल देंगे तो फिर पानी बॉइल होनी में ही बहुत लग जाता है तो जब भी पास्ता हो नूडल सो इंजीजों को बॉयल करें तो हमेशा उसमें और नमक जरूर से डालें नमक थोड़ा सा जाद ही डाल दे उसको जितना नमक लेना होता है वह उतना ही एब्साप करेगा नमक आपका जाद ही नहीं होगा और तेल अच्छे से डा यहां पे अपने ग्लास जार में फिल करके और में रख दूँगी तो किचन में हाथो हाथ काम भी करते रहना चाहिए अगर टाइम नहीं हो तो पैकेट को तुरंट फोल्ड करके उसमें क्लिप लगा करके या रवर बेंड लगा करके तुरंट उसको अंदर रगते कांटर टॉप पे ऐसे छोड़ देंगे तो जब बाद में पूरा खाना बनने के बाद आप देखेंगे तो पूरा अपका किचन फैल जाएगा उसके बाद यहां पे मैं अब विस्टेबल को कट करूंगी तो विस्टेबल बहुत बेसिक बेस्टेबल डाल रही हूं है ओनियन्स कै सबसे कम क्यारज बस इतना ही रहेगा तो ओनियन्स को मैंने बीच में से ऐसे कट करके और उसके जो लेयर्स हैं उन लेयर्स को मैं अलग कर लूँगी तो यहां पर टोटल मैंने दो ओनियन्स लिया था मीडियम साइज का उसके लेयर्स को मैंने यहां पर अलग कर दिया है य क्रीमी और थिक टेस्ट आएगा तो अगर आप उसी वाटर को यूज करेंगे तो आपको मैगर डालने की भी उतनी जुरत नहीं पड़ेगी पट मैंने इस टोर नहीं किया मैं भूल गई और मैं जल्दी में ही तुरंट उसको फिल्टर कर दी और यह ऐसा होना चाहिए कि आप की थोड़ा सा प्रेशर लगाए तो वह तूट जाए तो वही एकदम पॉफिक पास्ता होता है यहां पे लैसन की कलियां भी मैं छील ली हूँ और उसको इक पर गीली हाथ से मैं पोछ लेती हूं क्योंकि बहुत सारे लैसन गंदे हो जाते हैं उसके बाद यहां पे मैं की साइज का कट कर रही हूं आप इसको थोड़ा थोड़ा और चोटा भी कट कर सकते हैं अगर आप हरी स्रिम्ला मिर्च के लावा येलो वाला और रेड वाला बल पापर भी डालेंगे तो आपका पास्ता और भी नूट्रीशियस और देखने में सुंदर भी लगेगा अच्छा लगता है तो अगर कभी बहुत प्रेजेंटीबल पास्ता बनाना हो या फिर किस स्पेशल डे प्याप बना रहे हूं तो वह दोनों स्रिम्ला मिर्च भी डाल करके बनाएगा तैट फिल लुक बेरी नाइस कैरेट को पकने में थोड़ा जादे टाइम लगता है त तो इसमें मैं पहले वेस्टिबल्स को एक बर सौटे कर लूईगी ने थोड़ा सा बटर डाल दीया है और उसके बाद मैं डालूँगी सबसे पहले गार्लिक्स यह फ्राई हो जायगा फिर मैं इसमें बागी वेस्टिबल्स डाल करके और फोड़े धिरी के लिए इसको सौ तो इसमें आप कोई भी mix herb डाल सकते हैं या फिर औरगेनो जो आता है वो भी आप डाल सकते हैं मेरे पास दोनों था तो मैंने दोनों ही थोड़ा थोड़ा डाला है औरगेनो का फ्लिवर और अच्छा आता है comparison to mix herb मुझे ऐसा लगता है कि बाद इसको mix करके इसमें थोड़ा स salt डाल करके इसको cook करके इसको दूसरे बाउल में निकाल लूँगी मैं पास्ता का sauce बनाने के लिए मैंने दूसरी बड़ी कड़ाई यहां पे रख ली है क्योंकि खड़ाई थोड़ी सी बड़ी रहेगी तो mix करने में आराम रहेगा इसमें मैंने डाला है butter butter को मैं पहले से ह डाल करके मैंने butter के साथ अच्छी से mix किया है तो quantity nearby इतना ही रहता है कि आप जितना butter डालेंगे उतना ही आपको मैदा डालना होता है लेकिन अपने पास्ता के हिसाब से उसकी consistency आप manage भी कर सकते हैं पास्ता boil होने के बाद जो water होता है अगर आप उसको add करेंगे तो आप यह आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा फिर जब मैदा अच्छे से butter में mix हो जाएगा अच्छे से cook हो जाएगा उसका जरा सा color भी change हो जाएगा तब इसमें हाम milk डालेंगे तो milk भी मैं पूरा milk ने डालती हूं थोड़ा milk डालती हूं थोड़ा पानी डालती हूं तो milk यहा यहां पे मैंने Italian seasoning डाल दिया है और इसी में ब्लैक पेपर का powder डाला है एक ही बार मैं ब्लैक पेपर को पूरा powder करके और एक जाहर में store करके रखती हूं और ऐसी recipes के लिए बहुत आराम रहता है बार बार उसको crush नहीं करना पड़ता है उसके बाद आप यहां पे थोड़ा स सॉस आप उठाएंगे तो सॉस जैसे स्पून से नीचे गिरेगा तो वो एक फॉर्म में गिरेगा प्रेक हो के नहीं गिरेगा और आप अगर स्पून की पीछे एक बार अपना finger जलाएंगे तो एक clear line उसकी दिखेगी तो इसका मतला आपका पास्ता का सॉस जो है वो अच् से हो जाए चाहे तो आप चीज इसमें ग्रेट करके डाल सकते हैं मैंने चीज का पुरा क्यूब पड़ा था मेरे पास मैंने उसको वैसे डाल दिया और थोड़ी दिर में वो पूरा मेल्ट हो गया पता भी नहीं चला उतना हम लोग चीज उतना जादे नहीं खाते हैं तो इसलिए बस यह बने चोटा साइड आला है या फिर अगर आपके बच्चे चीज बहुत पसंद करते हैं तो आप चीज को ग्रेट करके उनके बाउल में भी डाल सकते हैं तो यहां पी हो गई है मेरी कुकिंग और इसके बाद मैं आप फ्लेम को आफ करके इसको सौफ कर दू आप चुट्टियों के दिन बना सकते हैं या फिर बच्चों के लिए स्नाक्स में बना सकते हैं मतलब उनको आप जैसा ट्रिट देना चाहें वैसा बना सकते हैं ऐसी न्यू न्यू रेसिपी स्ट्राइ करते रहें और साथ में बैलेंस भी करते रहें कि जैसे आज आज आप कि रीजन से फूड आता है उस फूड को भी कहीं से भी पीछे ना छोड़ें अपने बच्चों को इंट्रड्यूस करा है नई नई रेसिपीस उससे भी बने हुई इससे बच्चे भी अपने रूट से जुड़े रहते हैं उनको भी टेस्ट पता होता है कि उनका ओरीजनल करने के लिए और जो पास्ता बचा हुआ था उसको मैंने होट पॉट में करके रख दिया है वो मैं बाद में खाऊंगी जब आ रहा हो स्कूल चला जागा उसके पाद तो यहां पर मैं आलू पराठे की स्टफिंग प्रिपेर कर रही हूं स्टफिंग बना कर लोंगी और य या फिर नयानेखнять कर रहे हैं आपको स्टफिंग करने में दिक्कत हो रही है तो यह सबसे पराठा बनाने का एक रोटी को अच्छे से बेल लो उसके उपाने रख दो दूसरी रोटी को भी बेल करके दोनों को चिपका करके हलकी से डस्टिंग करके उसके बाद उसको हलके ह पर रेडी कर देती हूं तो जनरली वो नहा लेता है अगर मेरे पस टाइम नहीं होता है तो मैं उसको खुद ही बोल देती हूं नहाने के लिए नहा लेता है अगर मेरे पस टाइम होता है तो मैं नहला देती हूं अदर्वाइस मैं सेट्डे संडे में से किसी टाम उसको नहला करना चाहते हैं तो बहुत थोड़ा सा दो तीन ड्रॉप आप कोकोनट ओयल ले करके अपने पाम में रब करके और उनकी पूरी बॉड़ी पे फैला करके और फेस पे लगा दें उससे भी बॉड़ी पूरा अच्छे से मौश्राई रहता है स्कूल भेजने से पहले मैं पांच मिनट पांच मुट उसके पास रहूं तो पूरा दिन बहुत सुकून से आराम से जाता है मेरा तो यह था आज का मेरा व्लॉग आई होप आपको पसंदाया होगा थांक्यू सो मुच फॉर वाचिंग बाए बाए टेक कियर